दोस्तों कहते हैं कि भारती शेयर बजार में इतना पैसा है कि वो पूरे देश के पैसों की प्यास बुचा सकता है देखिए जादार लोग शेयर मार्केट को ठीक से समझते नहीं है और उसके बारे में बुरा भला कहने लगते हैं जैसे कि शेयर बजार एक जुवा सट्टा के जैसे है इसमें बहुत रिस्क होता है इसमें पैसा सिर्फ किस्मत वालों का ही बनता है लेकिन ऐसा वही लोग कहते हैं जिनने इसके बारे में आ तो सही जानकारी नहीं होती या वो किसी फिल्म को देखकर अपने से ही तरक लगाना शुरू कर देते हैं और वही COVID-19 के बाद यंग लोगों में इसकी रूची ज़्यादा दिखाई दी है क्योंकि उस वक्त सभी के पास खाली समय था कुछ सिखने का, ओल्लाइन पैसा कमाने का तो लोगों ने शेयर मार्केट की और अपनी रूची दिखाई पर COVID-19 के पहले तक कई लोगों को शयद ये भी नहीं पता था कि शेयर मार्केट होती क्या है और COVID-19 के पहले हमारे इंडिया में मुश्किल से 10 परतिशत लोगी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते थे और वही यूएस में शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने वालों की संख्या 50 परतिशत से भी जादा है क्योंकि भारत में लोगों को जानकारी कम है और लोगों के मन में ये भरा पड़ा है कि ये एक 60 बजार है या कई लोग रिस्क नहीं लेना चाहते लेकिन रिस्क तो आपके जीमन में हर दिन है शायद आप जानते होंगे कि हमारे देश में महेंगाई दर जिसे इंफलेशन रिट कहते है वो हर साल 10% के रिट से बढ़ रहा है यानि कि आज जो वस्तु 100 रुपे की है वो अगले साल 110 रुपे की हो जाएगी और पेट्रोल लिजल के दाम तो आप सब देखी रहे हैं और हर आदमी अपना पैसा बैंग में डाल कर ये सोचता है कि हमने सेविंग्स की है पर बात को थोड़ा समझिए कि बैंग में पैसा जमा करने से वो बढ़ेगा तो बिलकुल नहीं बलकि इस महंगाई के जमाने में उल्टा घट जाएगा क्योंकि सेविंग एकाउंट आपको 3% का ब्याज देता है करनेंट एकाउंट तो कुछ देता ही नहीं FD में भी आपको 5% ही ब्याज मिलता है वो भी कुछ-कुछ बैंकों में ही और अगर आप अपने पैसों को बैंक FD जैसे जगह उपर रखने का सोच रहे हैं तो इससे आप सालाना 5-6% घाटे में ही रहोगे और रेयल इस्टेट और गोल्ड में भी आपको 8-9% की ही रिटन मिलती है लेकिन एक घर, जमीन और सोना खरीतने में आपको अच्छी खासी रुपियों की जुरत पड़ती है और इतना पैसे एक middle class family या फिर किसी student के पास नहीं होती बट आप share market में minimum balance से भी निवेश कर सकते हैं Sir Warren Buffett जिने king of investing कहा जाता है जिनकी पूरी wealth सिर्फ investment से ही grow हुई है और उन्होंने ये कहा था कि मैंने investment महस 13 साल की उम्रों में ही चालू कर दी थी लेकिन मुझे लगता है कि मैंने investment काफी देर में चालू किया खेर आपको सिर्फ थोड़ा smartly work करना पड़ेगा जिससे आप भी अपनी अच्छी खासी wealth create कर सकोगे अब आते हैं हम main point पर कि share market आखिर क्या होती है और काम कैसे करती है दोस्तो share market का मतलब है हिस्सेदारी बजार जहांपर share का मतलब होता है हिस्सेदारी और market का मतलब बजार जैसे हम बजार जाकर समान सबची वगेरा खरीते हैं वैसे ही share बजार में हम company के हिस्सेदारी को खरीते और बेचते हैं दोस्तो अब बात करते हैं कि शेयर बजार काम कैसे करती है इसे पहले एक simple example से समझते हैं ये बिलकुल आपके अपने बजार जैसा ही है या आप कह सकते हैं कि ये एक auction market की तरह है auction market मतलब निलामी बजार जहां कुछ unique समानों की निलामी की जाती है और खरीदने वाला अपनी बोली लगा कर उस समान को खरीद लेता है अगर उस समान की value ज़्यादा है तो जिस इंसान की बोली सबसे ज़्यादा होगी वो समान उसका हो जाएगा दूसरे example में हम अपने सबची बजार से समझते हैं दोस्तो ठंडी में अंडों की मांग जादा बढ़ जाती है जिसे हम demand कहते हैं और वही गर्मियों में या कोई festival season जैसे नवरात्री दिवाली के समय अंडों की कीमत सस्ती हो जाती है क्योंकि इसकी मांग कोई नहीं करता औ और दुकानदारों के पास भी इसकी बहुत सी मात्रा पड़े रह जाती है मतलब कि जिस वस्तू की मांग जाता है और supply कम है तो उस वस्तू की कीमत में वृत्ति होगी और जस्टिस के opposite जिस वस्तू की supply जाता है और demand कम है उस वस्तू की कीमत घटेगी तो ऐसा ही बिलकुल share market भी काम करता है जिन शेयरों की डिमांड ज्यादा होती है तो उसकी कीमतों में भी बढ़ोतरी होती है और जिन शेयरों की डिमांड कम होती है जिसे कोई लेना नहीं चाहता तो उसकी कीमत गिरते जाती है अब हम बात करते हैं कि शेयर बजार में निवेस कैसे करें दोस्तो मतलब आप एक दुकान समझ सकते हैं जहां भारत की कुल 5,000 से भी ज्यादा कंपनियों की शेयर खरीदारी और बिकवाली के लिए लिश्ट होती है तो इन में से एक BSC जिसका पूरा नाम है Bombay Stock Exchange और दूसरा है NSE जिसका पूरा नाम है National Stock Exchange और दोस्तों Sensex BSC में Listed Company की कीमतों को दिखाता है और Nifty 50 NSE में Listed Company की कीमत को दिखाता है Sensex में भारत की 30 सबसे बड़ी कंपनियां शामिल होती है और Nifty 50 में भारत की 50 टॉप की कंपनियां शामिल होती हैं तो पहले के जमाने में जब इंटरनेट उतनी नहीं थी तब लोगों को शेर खरीदने के लिए NSE BSC जाना पड़ता था लेकिन आज सब प्रॉसेस ऑनलाइन हो गया है अब घर बैटे ही किसी भी कंपनी के शेर खरीद सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको एक एकाउंट के ज जैसे जिरोधा, एंजल ब्रोकिंग, अब स्टॉक्स और भी बहुत सारे जिनकी कुछ मिनिमुम सी फीस होती है इनके जरीए आप डीमेट एकाउन बनाकर किसी भी समय इंवेस्टिंग शुरू कर सकते हैं दोस्तो अब हम बात करेंगे कि कौन सी शेर हमें खरीदनी चाहिए और कैसे पता करेगी कौन सी कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी। दोस्तो किसी भी कंपनी में निवेस्ट करने से पहले, आपको मार्केड अनलेसीस करना पड़ेगा। शेर मार्केट में दो टाइप की अनलेसीस होती हैं। पहला है fundamental analysis और दूसरा है technical analysis तो दोस्तो fundamental analysis में आप company के performance चेक करते हैं, उनकी balance sheet चेक करते हैं, management चेक करते हैं, उसके product चेक करते हैं, और company के business को analysis करते हैं, और दोस्तो fundamental analysis, long term investment के लिए काम आती है, और technical analysis में, आप company के share price की chart को analysis करते हैं, इसके अंदर भी कई दरगे analysis होते हैं, जैसे कई सारे tools लगा कर, तो निवेश करने से पहले आपको analysis करना सीखना पड़ेगा, और यदि फिर भी आपको निवेश करने के जल्दी है, तो आप उन companies में निवेश कर सकते हैं, जो थोड़ी नामी गिरामी companies हो, क्योंकि long term में ये company आपको normal return दे ही देंगी, दोस्तो अब जानते हैं share market से जूड़ी कुछ important facts के बारे में, दोस्तो दुनिया के सबसे मान investor, Warren Buffett ने जब पहली बार एक company में invest किया था, तो उन्होंने कुछ सोचा नहीं था, बस उन्होंने उसी company में निवेश किया था, जिस company का product वो खुद यूज करते थे, लेकिन जब उन्होंने share खरीदा, तो अगले ही दिन company के share price नीचे आ गए, और कम से कम 6 महिने तक उन्हें कोई भी मुनाफ़ा नहीं दिख रहा था, ऐसे में वो डरने लग थे, और सोचने लगे कि क्या मैंने गलत company खरीद लिया, या मेरा फैसला कहीं गलत तो नहीं था, तो ये डर उन्हें खाय जा रहा था, तो जब करीब 10 महिने में company का share price उपर आया, तो उन्होंने अपने ही खरीदे हुए price पर बेज दिया, ये सोच कर कि चलो मुझे घाटा हो रहा था, इससे अच्छा मैं बिना घाटे और बिना फायदे के ही निकल जाता हूँ, लेकिन उनके बेचने के एक हफते बाद ही, उस company का share price 70% तक चड़ गया था, और ये देखकर Warren Buffett बहुत दूख हुए, और उन्हें सीख मिली कि market हमारे लालाच और डर का परिच्छा लेता है, share market उन लोगों के लिए बिल्कुल नहीं, जो ये सोचते हैं कि एक दो महिने में उन्हें अच्छा खासा मुनाफ़ा हो जाएगा, market आपके patience और emotions की परिच्छा लेता है, अगर आप धैरे रखते हैं तो बेशक आपको market से अच्छे result मिलेंगे, और आप market में आये हैं तो जल्द बाजी बिल्कुल ना करें, नहीं तो आपको भी ये सट्टा बजार ही लगेगा, तो आज के लिए बस इतना ही, आशा है ये वीडियो आपको पसंद आई हो, और share market, finance और investment से related जानकारी के लिए जूड़ चाहिए हमारे चैनल से, धन्यवाद.